दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हाल ही में आई एक कमाल की वेब सीरीज The Railway Men के बाकी के एपिसोड्स को, जिसमें भोपाल गैस ट्रेजेडी की सच्ची घटना को दिखाया गया है कि उस समय पर भोपाल का क्या हाल हुआ था। ये सीरीज आपको जरूर पसंद आएगी, इसलिए वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और अगर आपको इससे पहले की कहानी देखनी है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। अब चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो एपिसोड थ्री की शुरुआत में हम अमेरिका की एक लैब को देखते हैं, जहां पर एक साइंटिस्ट ब्राउन एमआईसी पर रिसर्च कर रहा होता है और वो देखता है कि ये गैस बहुत ही ज्यादा जहरीली गैस है जो कि पल में ही किसी को भी मार सकती है। तब वो अपने सीनियर को बताता है कि हमें कार्बाइड फैक्ट्री को बता देना चाहिए कि वो ये गैस यूज ना करें, क्योंकि ये लोग इंडिया के भोपाल में फैक्ट्री खोलने वाले हैं। पर उसके सीनियर कहते हैं कि कार्बाइड फैक्ट्री हमें टेस्ट करने के पैसे दे रही है, इसलिए हमें सिर्फ टेस्ट करना है और हर जगह पर अपनी नाक नहीं घुसानी। फिर वो कहता है कि वैसे भी सारी फैक्ट्री शहर के कोने में ही खुलती है, इसलिए इससे शहर को कोई भी नुकसान नहीं होगा। तब वो साइंटिस्ट बताता है कि ये फैक्ट्री भोपाल शहर के बीचों बीच खुलेगी और ये जानकर उसके सीनियर के होश उड़ जाते हैं। फिर वो कहता है कि ब्राउन, फिर भी हमें चुप ही रहना होगा, वरना ये लोग हमें बर्बाद कर देंगे। इसके बाद हम प्रेजेंट टाइम में डायरेक्टर जनरल राजेश्वरी जांगले को देखते हैं, जिस पर रति पांडे का फोन आता है कि भोपाल में गैस ट्रेजेडी हुई है और वहां के स्टेशन से कांटेक्ट न होने के कारण सबको यही लग रहा है कि वहां पर कोई नहीं बचा है, इसलिए आप मिनिस्ट्री से बात करके भोपाल में जरूरी चीजें और मेडिकल सुविधा पहुंचाइए और साथ ही गोरखपुर एक्सप्रेस को रुकवाइए, वरना और भी हजारों लोग मारे जाएंगे। फिर राजेश्वरी सीधा मंत्री के पास फोन मिला देती है। इधर रति भी मेडिकल की टीम और ऑक्सीजन सिलेंडर मंगाने के लिए कहता है कि ये सब कुछ आधे घंटे में यहाँ इटारसी के स्टेशन पर मेरे सामने होना चाहिए और सब लोग अपने काम में लग जाते हैं। साथ ही रति कहता है कि मेरी जीएम स्पेशल को भी बुला लीजिए। फिर हम ट्रेन में उन्हीं लोगों को देखते हैं जो सिख को मारने आए थे, लेकिन गार्ड अभी भी दरवाजा नहीं खोलता और वो लोग उसे बाहर खड़े होकर खूब गालियां देते हैं। तब गार्ड जैसे उन्हें जवाब देता है तो वो लोग गुस्से में आकर दरवाजा ही तोड़कर अंदर घुस जाते हैं और हाथापाई के दौरान उस बच्ची के कपड़े भी फट जाते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि ये तो लड़का है जिसकी जान बचाने के लिए उसकी माँ उसे ऐसे लेकर जा रही थी। तभी वो लेडी अपनी किरपान से उस आदमी के मार देती है और गार्ड भी उसी समय पर ट्रेन रोककर उन्हें ट्रेन के आगे जाने के लिए कह देता है। फिर वो खुद भी ट्रेन से उतरकर आरपीएफ को कॉल लगाने लगता है ताकि इन लोगों को वो लोग संभाल सकें। लेकिन यहाँ भी लाइन बंद थी क्योंकि अब भोपाल का एरिया लग चुका था और गुंडे भी नीचे उस लेडी को ढूंढने के लिए उतर आते हैं। तब वो गार्ड सीधा उस माँ और बेटे को ड्राइवर के पास ले जाकर बैठा देता है और खुद उन लोगों का ध्यान भटकाने जंगल की ओर चला जाता है ताकि मौका मिलते ही ड्राइवर यहाँ से ट्रेन निकाल सके। यहाँ स्टेशन पर इमाद कहता है कि गोरखपुर अभी तक नहीं आई, शायद लोगों ने उसे रोक लिया होगा। तो वो नकली पुलिस वाला कहता है कि अब इन सबका क्या करें, जिस पर सिद्दीकी कहते हैं कि हमें यहीं पर रुकना होगा, यहीं पर हम सेफ हैं। पर इमाद कहता है कि नहीं, ये गैस धीरे धीरे हमें भी मार रही है, इसलिए जल्द से जल्द हमें यहाँ से निकलना होगा। ये सुनते ही सिद्दीकी कुछ सोचता है और उसे आइडिया आता है कि जहाँ तुम मालगाड़ी लोड करने गए थे वहाँ से एक डब्बा लाकर हमें खुद यहाँ से निकलना होगा। फिर सिद्दीकी और इमाद इंजन में डब्बे जोड़ने चले जाते हैं और यहाँ की सारी जिम्मेदारी उस पुलिस वाले को दे देते हैं कि जब तक हम यहाँ ना आए तुम यहाँ सबको संभालना।
इसके बाद उस नकली पुलिस वाले का भी दिमाग चलता है और वो सोचता है कि जब तक सिद्दीकी यहाँ पर नहीं आता तब तक क्यों ना पैसे निकाल कर यहाँ से निकल लूं। और वो वहाँ एक आदमी से कहता है कि मैं काम से जा रहा हूँ, तब तक तू यहाँ पर संभाल, और वो सिद्दीकी के ऑफिस की ओर निकल जाता है। इधर हम मंत्रियों और बड़े ऑफिसर्स की मीटिंग को देखते हैं, जहाँ उन्हें इस आपदा को रोकने का कोई आइडिया नहीं आ रहा था। तब वहाँ राजेश्वरी और एक ऑफिसर की बहस हो जाती है, पर मंत्री सॉल्यूशन न मिलने के कारण कहते हैं कि हम भोपाल में कोई हेल्प नहीं भेज सकते, वरना ऐसे ही वहाँ जाने वाले सब लोग मारे जाएंगे। क्योंकि मंत्री को लग रहा था कि गोरखपुर ट्रेन भोपाल पहुंची लेकिन उसके आगे नहीं निकल पाई। तब राजेश्वरी रति को फोन करके कहती है कि मैं कुछ भी नहीं कर पाई, और रति भी राजेश्वरी की बेइज्जती करने लगता है कि एक काम भी तुम नहीं कर पाई। और हमें पता चलता है कि इन दोनों के बीच पहले से ही कोई पंगा चल रहा था, जहां राजेश्वरी के कारण रति की बड़े ओहदे की जॉब चली गई थी। तब राजेश्वरी कहती है कि इसे छोड़ो, अभी हमें भोपाल को बचाने का एक मौका है। और वो बताती है कि मंत्री ने सारी ट्रेन का रूट चेंज किया है ताकि कोई भी ट्रेन भोपाल ना जाए, लेकिन इस काम में काफी ज्यादा समय लगेगा। इसी बीच तुम वहाँ पहुंचकर भोपाल के लोगों को बचा सकते हो। और ये सुनकर रति खुश हो जाता है कि चलो आइडिया तो मिल गया। तब फोन रखते ही रति सीधा नीचे स्टेशन पर आता है और वहाँ सब लोगों के साथ मस्ती करने लगता है। तभी वो पूछता है कि मुझे अपने लोगों को बचाने जाना है, कौन कौन मेरे साथ चलेगा। और वह फिर एक काफी अच्छी स्पीच देता है, जिसके बाद उसके साथ सब लोग चलने के लिए मान जाते हैं और भोपाल जाने वाली ट्रेन के अंदर सारी मेडिकल से लेकर जरूरी चीजें भर देते हैं ताकि वहाँ के लोगों को बचाया जा सके। फिर वहाँ रथी बेनेडिक्ट से कहता है कि हम लोग जा रहे हैं, इसलिए तुम्हारा काम है कि रास्ता एकदम क्लियर होना चाहिए। तब बेनेडिक्ट कहता है कि मैं पूरी कोशिश करूंगा, पर गोरखपुर एक्सप्रेस बीच में आपको कहीं भी मिल सकती है, इसलिए रिस्क तो रहेगा ही कि वो कब सामने आ जाए। ये सुनकर रति भोपाल के पुलिस स्टेशन से हेल्प मांगने के लिए कहता है कि उन्हें बता दो कि हम लोग हेल्प करने के लिए प्लेटफॉर्म वन पर आ रहे हैं। इसके बाद रति सबको लेकर भोपाल की ओर निकल जाता है। इधर हम गार्ड को देखते हैं जो बंदूक चला चला कर उन गुंडों को अपनी ओर बुला रहा था और वो लोग भी उसी के पीछे पीछे जाते रहते हैं। तभी एकदम से गार्ड ड्राइवर को ट्रेन चलाने का इशारा करता है और ट्रेन चलते ही गार्ड भी उसमें बैठने वाला होता है, लेकिन उसी समय वो गुंडा गार्ड के चाकू मार देता है, पर गार्ड किसी तरह से उसे लात मारकर ट्रेन पर चढ़ जाता है। इधर हम कार्बाइड फैक्ट्री में देखते हैं कि मैटसन पूरा पागल हो चुका था और उसको उसके साथ में बैठा इंजीनियर कहता है कि हमें इस गैस के बारे में सब कुछ सरकार और पुलिस को बता देना चाहिए, पर मैटसन इसके लिए नहीं मानता। तभी उस पर वहाँ के डीएम का कॉल आता है और वो पूछते हैं कि हमें बताओ ये गैस कहाँ का इफेक्ट डालती है, और ये मैटसन डीएम से भी झूठ कह देता है कि बस आंखों में ही जलन होती है, बाकी कुछ नहीं होता। लेकिन तब डीएम मैटसन को धमकी दे देते हैं कि सच्चाई कुछ और ही है और इस फैक्ट्री का हम काला सच जानकर ही रहेंगे, और वो फोन काट देते हैं। तब मैटसन के सामने बैठा आदमी कहता है कि शायद इसका एंटीडोट मौजूद होगा और वो ये सोचकर ऑफिस से बाहर निकल जाता है। इधर हम कुमावत को देखते हैं जो कमरुद्दीन के घर आया था कि शायद वो घर पर होंगे, लेकिन जब उनके घर पर कोई नहीं मिलता तब वो वहाँ टाइसन रिपोर्ट को ढूंढने लगता है, पर कहीं भी उसे वो रिपोर्ट नहीं मिलती। यहाँ बस्ती में हम सोहिनी को देखते हैं जो गैस के प्रभाव से थोड़ी देर के लिए बेहोश हुई थी, पर जैसे उसे होश आता है वो अपनी माँ को ढूंढने के लिए स्टेशन की ओर चल देती है। इस साइड अब नफीसा भी मास्क पहनकर कमरुद्दीन को ढूंढने के लिए फैक्ट्री तक आ चुकी थी, और वो अंदर जाने की कोशिश कर रही थी। तभी वहाँ पर कुमावत अपने स्कूटर से आ रहा होता है और गैस के प्रभाव के कारण उसका बहुत बुरा एक्सीडेंट हो जाता है और वह फैक्ट्री के पास ही गिर जाता है। तब उसे सामने नफीसा दिखती है और वो उसके पास जाता है और देखता है कि उसका तो डिलीवरी का समय आ गया है और वो उसे किसी तरह से मनाता है कि चलो हॉस्पिटल चलो, लेकिन वो देखता है कि उसका स्कूटर तो खराब हो चुका है। तब वो सामने पड़ा स्कूटर उठाता है जो कि कमरुद्दीन ही छोड़कर फैक्ट्री में घुस गया था। फिर वो उस स्कूटर पर बैठकर नफीसा को हॉस्पिटल ले जाता है। इधर मैटसन के साथ वाला आदमी बुक में एमआईसी के एंटीडोट के बारे में पढ़ रहा था। तभी उसे एक थ्योरी मिलती है जिसके नीचे साइंटिस्ट ब्राउन का नाम लिखा था, यानी कि इसका एंटीडोट मिल सकता है। इसके बाद हम ब्राउन को इंडिया में ही देखते हैं, जो कि एक कंपनी के साथ सस्ती दवाइयों की डील कर रहा था, क्योंकि यहाँ की दवाइयाँ कम दाम में इफेक्टिव होती हैं। उसी समय ब्राउन के लिए कॉल आता है और सामने वाला इंसान अपना नाम नहीं बताता, बस वह पूछता है कि क्या एमआईसी का कोई एंटीडोट मिल सकता है, और ब्राउन कहता है कि हाँ, इसका एंटीडोट मौजूद है, और ये सुनते ही फोन कट जाता है। यहाँ स्टेशन पर हम उसी नकली पुलिस वाले को देखते हैं जिसे सिद्दीकी के ऑफिस में कहीं भी लॉकर की चाबी नहीं मिल रही थी, पर थोड़ी और तलाश करने के बाद उसके हाथ चाबियों का एक गुच्छा लग जाता है और जैसे वो लॉकर खोलने लगता है वहाँ पर प्रसाद पहुंच जाता है कि सर ये स्टेशन पर क्या हो रहा है, और वो देखता है कि यहाँ तो चोरी हो रही है और इन दोनों में हाथापाई शुरू हो जाती है। इस साइड इमाद और सिद्दीकी मालगाड़ी का डब्बा इंजन से कनेक्ट कर देते हैं और फिर उसे लेकर स्टेशन की ओर निकल लेते हैं। इधर अब राजेश्वरी सीधा पीएम ऑफिस पहुंच जाती है, जहां पर ब्राउन अपने साथी के साथ पहले से ही बैठा था। तब वहां पर पीएम का सेक्रेटरी आता है और राजेश्वरी उनसे हेल्प मांगती है कि आप चाहे तो रेलवे आपके साथ मिलकर भोपाल की थोड़ी मदद कर पाएगा, पर सेक्रेटरी कहता है कि अगर आपके मिनिस्टर ने मना कर दिया तो हम इसमें कुछ भी नहीं कर पाएंगे। उसी समय सेक्रेटरी से ब्राउन मिलता है कि ये बात भोपाल की है और ये सब राजेश्वरी भी सुन लेती है, पर सेक्रेटरी को अर्जेंट कहीं जाना था इसलिए वो वहाँ से चले जाते हैं। तब राजेश्वरी पूछती है जो आप उन्हें बता रहे थे मुझे बता सकते हैं क्या? तो वो बताता है कि मैंने ऐसी गैस पर रिसर्च की थी, और वो पूछती है कि आप इसी टाइम पर इंडिया में क्या कर रहे हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है कि कोई भी शक कर लेगा। पर ब्राउन कहता है कि ये सब एक लक है और वह बताता है कि इस गैस का एंटीडोट भी मौजूद है, सोडियम थियोसल्फाइड। साथ ही वो कहता है कि मैं इंडिया के कुछ मेडिकल ऑनर्स को जानता हूँ जो बल्क में हमें ये दवाई दे सकते हैं। ये जानकर राजेश्वरी खुश हो जाती है। यहाँ हम कुमावत को देखते हैं जिसने नफीसा को एडमिट करा दिया था। तभी वो नर्स से पूछता है कि वो जो प्रेग्नेंट औरत मेरे साथ आई थी उसका क्या हुआ। तब नर्स कहती है कि हमें उसकी पुरानी रिपोर्ट चाहिए होंगी, और ये सब कुमावत कमरुद्दीन के स्कूटर में देखने चला जाता है। तब उसे वहाँ पर नफीसा की रिपोर्ट तो नहीं मिलती, बट टाइसन रिपोर्ट मिल जाती है। फिर हम भोपाल स्टेशन पर देखते हैं जहाँ पर प्रसाद और वो चोर अभी भी लड़ रहे थे। तभी वहाँ पर सिद्दीकी और इमाद डब्बा लेकर आ जाते हैं और ये देखकर चोर प्रसाद को डराने लगता है कि सच मत बताइयो वरना मैं तुझे मार दूंगा। और प्रसाद कहता है कि तू बस सबकी मदद कर दे, मैं कुछ नहीं कहूंगा, क्योंकि इन बंदूकों से मैं डरता नहीं हूँ। जिसके बाद सब लोग उस डब्बे में भरना शुरू हो जाते हैं और उसी समय वहाँ पर सोहिनी भी पहुंच जाती है, पर थोड़ा आगे बढ़ते ही वो बेहोश होने लगती है। तब उसे कुछ लोग आकर अंदर ले आते हैं और फिर जैसे सब लोग अंदर बैठ जाते हैं सिद्दीकी बाहर से दरवाजा लॉक कर देता है ताकि ये हवा अंदर ना जा पाए। इसके बाद ये सब लोग भोपाल से निकलने के लिए इंजन में बैठ जाते हैं। इधर हम रति को देखते हैं जो भोपाल स्टेशन पर ही पहुंचने वाला था।
और उस साइड गोरखपुर ट्रेन भी अब भोपाल पहुंचने वाली थी। तभी हम देखते हैं कि इमाद जैसे ही निकलने के लिए इंजन स्टार्ट करता है तो वो स्टार्ट ही नहीं होता और यहीं पर एपिसोड थ्री खत्म होता है। एपिसोड फोर की शुरुआत में हम 1996 यानी भोपाल के गैस हादसे से 12 साल बाद का सीन देखते हैं, जहां पर कुमावत एक बस्ती में जा रहा होता है और वहां उसे नफीसा मिलती है। तब कुमावत उसका इंटरव्यू लेने लगता है कि कमरुद्दीन के जाने के बाद आपको कितने रुपए मिल रहे हैं और वह बताती है केवल महीने के तीन सौ रुपए। तब नफीसा कहती है कि इस शहर से गैस तो चली गई पर इसका प्रभाव आज तक यहीं पर है। तो अभी हम नफीसा के बेटे को देखते हैं जिसकी बॉडी और दिमागी हालत दोनों ही खराब हो रखी थी और ये सब कुमावत देखता ही रह जाता है। इसके बाद कहानी 1984 में आती है, जहाँ राजेश्वरी के पास एक आदमी आता है और अपना नाम मिर्जा बताता है। तब वो कहता है कि आप इस गैस ट्रेजेडी में मेरे क्लाइंट का नाम मत लेना और हम समझ जाते हैं कि ये आदमी यूनियन कार्बाइड की तरफ से आया है जो नहीं चाहता कि मिस्टर मैटसन किसी भी हाल में जेल जाए, इसलिए वो राजेश्वरी को खरीदने की कोशिश करता है और राजेश्वरी उल्टा उसे हड़का कर वहां से भगा देती है। इसके बाद वो सीधा जाकर ब्राउन से बात करती है और वो कहता है कि सारी दवाइयाँ फ्लाइट से आपके पास भिजवा दी हैं जो जल्दी आप तक पहुंच जाएंगी। फिर हम कुमावत को देखते हैं जो हॉस्पिटल से ही मिस्टर मैटसन को फोन करता है और कहता है कि तेरी कंपनी के कारण ही लोग मर रहे हैं और तेरे खिलाफ टाइसन रिपोर्ट मेरे पास है, इसलिए अब तुझे कोई भी नहीं बचा पाएगा। तब मैटसन उसे कहता है कि टाइसन रिपोर्ट में सब कुछ सही है, लेकिन एंड में उन्होंने ये भी लिखा था कि इन लोगों ने अपनी सारी गलतियां सुधार ली हैं, यानी कि अब कोई भी हादसा होगा तो उसकी जिम्मेदारी कंपनी की नहीं होगी। और ये सुनकर कुमावत के होश उड़ जाते हैं कि अब मैं इन लोगों को सजा कैसे दिलवाऊंगा। इसके बाद हम एक पुलिस वाले को देखते हैं जो लोगों को बचाने के लिए निकला हुआ था। तभी उसके वॉकी टॉकी पर खबर आती है कि भोपाल के पहले प्लेटफॉर्म पर इटारसी से ट्रेन आ रही है लोगों को बचाने के लिए, इसलिए किसी भी तरह से वो प्लेटफॉर्म खाली करवाना है। फिर जैसे वो पुलिस वाला वहां से आगे बढ़ता है, गैस के प्रभाव के कारण वो गाड़ी को ठोक देता है। इधर स्टेशन पर इमाद सिद्दीकी से कहता है कि गोरखपुर ट्रेन सीधा हमसे ही टकराएगी और हम में से कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। तब प्रसाद पूछता है कि सर आप ही बताइए हम क्या करें। ये सुनकर पुलिस वाला कहता है कि सबको डब्बे से निकाल दो, सब अपना अपना देख लेंगे। लेकिन सिद्दीकी कहता है कि नहीं, ये सब मेरे लोग हैं और मेरे होते हुए मैं किसी को भी कुछ नहीं होने दूंगा। तभी उन्हें एकदम से ट्रेन की आवाज आती है और ये कहते हैं कि लगता है गोरखपुर ट्रेन आने वाली है। तभी सिद्दीकी प्लान बनाता है कि हम इसे ट्रेन के जरिए आगे डब्बे को बांधकर इटारसी रवाना कर देंगे। इसलिए ट्रेन के ड्राइवर को इशारा करने के लिए प्रसाद डेटोनेटर लेकर वहां से चला जाता है कि इसे फोड़ने से ड्राइवर इशारा समझ जाएगा और ट्रेन की स्पीड धीरे कर लेगा। तब इमाद भी निकल जाता है सारे सिग्नल को ग्रीन करने ताकि यहाँ आउटर पर ट्रेन ना रुके। फिर सिद्दीकी पुलिस वाले को कहता है कि अब आपको स्टेशन पर सब संभालना होगा, क्योंकि अगर मुझे कुछ भी हुआ तो आखिरी उम्मीद आप ही हो। और उस चोर के मन में भी इंसानियत जाग जाती है कि हाँ मैं मदद करूंगा। तब पहले तो सिद्दीकी माइक से अनाउंसमेंट करने के लिए तैयार हो जाता है और यहाँ प्रसाद भी डेटोनेटर लेकर ट्रेन के सामने आ जाता है, पर जैसे ही वो डेटोनेटर रखता है तभी गैस के प्रभाव के कारण वो वहीं पर मर जाता है। उसी समय वो तेज रफ्तार में आती हुई ट्रेन डेटोनेटर को जैसे ही छूती है वो ब्लास्ट हो जाता है और ड्राइवर तुरंत ब्रेक लगा देता है, जिससे अहम मौके पर वो गोरखपुर ट्रेन उन यात्रियों से भरे डब्बे से टकराने से बच जाती है। तब सिद्दीकी माइक पे अनाउंस करने लगते हैं कि ट्रेन से कोई भी बाहर मत आना, वरना सब लोग मारे जाओगे। और वो पुलिस वाला भी सबको वापस ट्रेन में भेजने लग जाता है। इधर हम रति को देखते हैं जो काफी स्पीड से भोपाल की ओर ही आ रहा था, लेकिन यहाँ एक डर ये भी था कि अब तो दो ट्रेन उसी प्लेटफॉर्म वन पर खड़ी हैं। फिर हम एक मीटिंग में कई सारे ऑफिसर बैठे हुए देखते हैं जो ट्रेन को नए रूट से जाने के इंतजाम कर रहे थे ताकि कोई गलती से भी भोपाल ना जाए। पर एक आदमी उस ऑफिसर को बताता है कि रति पांडे ट्रेन लेकर भोपाल की ओर निकला है, इसलिए वो ऑफिसर भोपाल से पहले पड़ने वाले स्टेशन पर फोन करके कहता है कि किसी भी हाल में रति पांडे को वहां से आगे नहीं बढ़ने देना। तब वहां का स्टेशन मास्टर रेड सिग्नल दे देता है, पर रति भी जिद्दी था तो वो ट्रेन की ओर भी ज्यादा स्पीड बढ़ा देता है। यह देखकर स्टेशन मास्टर लाइन की पटरी को ही बदलवा देता है और ना चाहकर भी रति को ब्रेक लगाने पड़ जाते हैं। इसके बाद राजेश्वरी सीधा मंत्री से मिलती है कि आपने वो ट्रेन क्यों रोकी, वो भोपाल के लोगों को बचा सकते हैं, साथ ही उसे हमने एंटीडोट के बारे में बताया है। पर मंत्री कहता है कि अगर ये लोग वहां जाकर मर गए तो सारे सवाल मेरे ऊपर उठेंगे। साथ ही मंत्री कह देता है कि तुम एक रिपोर्ट तैयार करो और रति पांडे जैसे ऑफिसर्स पर इंक्वायरी बैठाओ जो मेरा हुक्म नहीं मानते। ये सुनते ही राजेश्वरी कहती है कि आप खुद को बचाने के लिए मासूम लोगों को मरने के लिए छोड़ रहे हैं, और वो सारा इल्जाम खुद पर ले लेती है कि अगर रति के साथ वाले लोगों को कुछ भी हुआ तो इसकी जिम्मेदार मैं होंगी। इधर ही माँ सिग्नल को ग्रीन कर देता है ताकि ये गोरखपुर एक्सप्रेस सबको लेकर यहाँ से जल्दी निकल जाए। फिर माँ सिद्दीकी ट्रेन के ड्राइवर को सब कुछ बताता है और तुरंत इंजन के साथ उस लोगों से भरी बोगी को भी जोड़ने लगता है। तभी वो देखता है कि भोपाल से कई सारे लोग भागते हुए आ रहे हैं और सब लोग उसी ट्रेन में घुसने लग जाते हैं। तब सिद्दीकी बोगी जोड़ते ही सब लोगों को ट्रेन में बैठाने लगता है और इसमें वो पुलिस वाला भी उसका साथ दे रहा था, लेकिन गैस के कारण सब लोग अधमरे से हो गए थे। इधर हम रति को राजेश्वरी से बात करते हुए देखते हैं और हमें पता चलता है कि ये दोनों तो पति पत्नी हैं, जहाँ राजेश्वरी अब रति से माफी मांगती है और कहती है कि तुम घर आ जाओ, लेकिन रति कहता है कि नहीं, अब ये काम बचा है, उसे निपटाकर ही तुम्हारे पास आऊंगा। और फिर वो स्टेशन मास्टर को डराकर सब लोगों के साथ ट्रेन से निकलने के लिए तैयार हो जाता है कि अब जो होगा सो होगा, हम भोपाल चले। तभी वॉकी टॉकी पर बेनेडिक्ट रति को बताता है कि जैसे ही बाकी के स्टेशन को पता चला कि भोपाल में यह हादसा हुआ है और आपको इन लोगों ने रोक रखा है, तो कई सारे एरिया से मदद के लिए ट्रेन भोपाल ही आ रही है। और ये सुनकर रति खुश हो जाता है। अब यहाँ भोपाल के स्टेशन पर ट्रेन में लोग भरते ही जा रहे थे। तभी उस नकली पुलिस वाले पर असली पुलिस वाला आता है जिसने गाड़ी ठोक दी थी और वो मरते मरते बताता है कि प्लेटफॉर्म वन पर इटारसा से मदद आ रही है, इसलिए इसे जल्दी खाली कर दो। तब वो नकली पुलिस वाला वॉकी टॉकी के जरिए इमाद को बताता है कि प्लेटफॉर्म वन खाली करना होगा और सिद्दीकी सर मुझे कहीं भी नहीं मिल रहा है, इसलिए तुम ही कुछ करो क्योंकि यहाँ से गोरखपुर ट्रेन चल चुकी है। ये सुनते ही इमाद सीधा पटरी चेंज करने के लिए भागता है, वरना ये दोनों ट्रेन टकरा जाएंगी। लेकिन गैस का प्रभाव होने के कारण इमाद बहुत ही बुरी हालत में गिरता है, पर जैसे ही वो अपने सामने ट्रेन देखता है वो हिम्मत करके दोनों लाइन को बदल देता है, जिससे वो दोनों ही ट्रेन टकराने से बच जाती है। अब इमाद ये सब देखकर खुश हो जाता है कि मदद आ चुकी है, पर उसकी वहीं पर मौत हो जाती है।
इधर हम सिद्दीकी को देखते हैं जो कई सारे लोगों की जान बचा चुका था, पर अब वो गैस के प्रभाव से मरने वाला होता है। तब उसके पास वो पुलिस वाला आकर बताता है कि हमारे लिए मदद आ रही है, आप चिंता ना करो। लेकिन उसी समय सिद्दीकी मर जाते हैं और पुलिस वाले को उसकी जेब में लॉकर की चाबी दिख जाती है। अब चाबी देखते ही उसका ईमान फिर से डगमगाता है और वो चाबी उठाकर लॉकर की ओर चल देता है। यहाँ कुमावत नफीसा से मिलता है, जहाँ नफीसा काफी उदास थी। तब वो नफीसा के बेटे को देखने जाता है तो नर्स बताती है कि प्रॉपर ऑक्सीजन न मिलने के कारण ये बच्चा शरीर और दिमाग दोनों से ही विकलांग हो गया है और ये जानकर कुमावत को बहुत दुख होता है और वो निर्णय कर लेता है कि वो किसी भी हाल में कार्बाइड फैक्ट्री वालों को सजा दिलवा कर रहेगा और वो सब लोगों की वहाँ फोटो खींचने लग जाता है ताकि वो एक पूरी रिपोर्ट बना सके। यहाँ भोपाल स्टेशन पर रति पांडे पहुंचकर सब लोगों को बचाना शुरू कर देता है और उसकी पूरी टीम भी इस काम में लग जाती है। पर इस जंग में इमाद, प्रसाद और सिद्दीकी नहीं बच पाए थे। इसके अगले दिन अब गैस का प्रभाव कम होते ही सब लोग अपने परिवार को ढूंढने के लिए बाहर निकल जाते हैं, जहां सिद्दीकी का बेटा भी अपने पापा को ढूंढ रहा था। और यहाँ स्टेशन पर एक कर्मचारी पुलिस वाले को बताता है कि भोपाल के लॉकर से पैसे गायब हैं, वो भी पूरे एक करोड़ रुपए। तब ये लोग सिद्दीकी को ही गाली देने लगते हैं कि शायद वो स्टेशन मास्टर पैसे लेकर भाग गया होगा और ये सब चोर बैठा हुआ सुन रहा था, जिसके हाथ में वही पैसों से भरा बैग था। फिर वो लोग जैसे रति पांडे को बुलाकर लाते हैं कि सर सारे पैसे गायब हैं, तो देखते हैं कि लॉकर तो पूरा भरा पड़ा है। और ये देखकर रति पांडे उन लोगों को ही खूब सुनाता है कि आज वो स्टेशन मास्टर ना होता तो कोई भी जिंदा नहीं बच पाता। और हम देखते हैं कि उस चोर में इंसानियत अभी भी बाकी थी, जो उसने सिद्दीकी का नाम खराब होने नहीं दिया। तभी वहाँ पर ट्रेन आने लगती है और सब लोग भोपाल छोड़कर जाने लगते हैं। इधर हम सिद्दीकी को देखते हैं जो मरा पड़ा था, लेकिन जैसे ही उसे दफनाने के लिए ले जाने लगते हैं वो उठकर खड़ा हो जाता है। तब वहाँ पर उसे उसका बेटा आकर संभालता है और उसे अपने साथ ले जाता है। अब हमें एक साल बाद का सीन दिखाते हैं, जहाँ चीजें धीरे धीरे ट्रैक पर आ रही थी। तब सिद्दीकी से मिलने वही चोर आता है और ये दोनों यहाँ पर खूब बातें करते हैं। फिर सिद्दीकी कहते हैं कि उस रात तुमने मेरी जेब से चाबी निकाली थी, पर तुमने पैसे नहीं चुराए। और वो कहता है कि मैंने ये काम छोड़ दिया है। और सिद्दीकी जान जाता है कि यही भारत का जाना माना चोर एक्सप्रेस बैंडिट था। और दोस्तों यहीं पर ये वेब सीरीज खत्म होती है, जहां कई लोगों ने अपनी जान पर खेलकर पूरे भोपाल के लोगों को बचाया था। दोस्तों आपको ये वेब सीरीज कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और अगला एक्सप्लेनेशन आपको कौन सी वेब सीरीज पर चाहिए वो भी कमेंट कर दीजिएगा। बाकी अगर आपको हाल ही में आई एक बेहतरीन मूवी देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।